दोस्तो आज हम लोग बात करेंगे concept of cost के numericals के बारे में इससे पहले हम लोगोंने query portion के हम लोगोंने तीन class already upload कर चुकी हैं वो आप description मैंने आपको link दिये वो आप वहाँ से चेक कर लिजेगा आज हम लोग इस वीडियो में सिर्फ बात करेंगे पूरी numericals के काफी सारे numericals करेंगे और numerical करने से पहले हम लोग देखते हैं concept of cost के कुछ basic formulas जो हमने लिखतो लिए थे theory portion में भी लेकिन यहाँ पर हम लोगोंने अलग से note करना है आपको cost के देखो तो सबसे पहला आपका formula है total cost is going to total fixed cost plus total variable cost जो हमारा total cost होता है यह total cost आपके नकल के आता है यह बाफ fixed cost और variable cost दोनों को plus कर देते हो तो हमारा नकल के आता है total cost उसके बाद average cost is going to average fixed cost plus average variable cost यह भी easy सा formula जैसे tc था t की जगा सरफ a आ गया हर जगा बागी formula same है आपका तो ac is going to afc plus avc इसके बाद देखो यह तीन formula है हमारे पास सबसे पहले और आपको जो इन तीन formula में याद रखनी है बात वो यह रखनी है कि जब हम लोग t को quantity से divide कर देते हैं तो हमारा a आता है यानि आप total को quantity से divide कर देते हो तो हमारे पास average नकल के आता है अब देखो ती के बागल में अगर आप c लगा देते हो तो total cost divided by quantity तो average cost ती के बागल में आप अगर v लगा देते हो variable cost और quantity से divide करते हो तो average variable cost अगर t के साथ आप fixed cost लगा देते हो 20 को सitous एक करना इस चाहिए कांट कों इतो ऑरा यहां वाइस को श्रीडिय कोंट ओ यहां पर या एवेरेज कोशनिकरं से कॉश्ट और इसनाू और अगर यहां पर कॉस्ट्य वैरीबिल कॉस्ट्य शिती थो हुआ दीवरेज cost को आप Q से multiply कर दो तो हमारा निकल के आजागा total cost average cost into Q बराबर total cost इसके बाद यहाँ पर AFC into Q कर दें तो हमारा निकल के आजागा TFC यहाँ पर ABC into Q कर दिया तो हमारा निकल के आजागा TVC दोस्तो फॉर्मूले तो सिर्फ यही थे देखो सबसे पहला point कि 0 level of output पे जो आपका TC होगा वो आपका TFC कहलाएगा कि आपका output जब 0 होगा उस time पे जो भी आपको total cost दिया है जो भी आपको TC दिया है वो आपका TFC कहलाएगा और TFC आपको पता है fixed cost हर जगा fix रहती है TFC हर जगा आपका same रहेगा उसके बाद second point हमारा when output is start with 0 जब आपका output 0 से start होगा देखो जैसे यहाँ पर output 1 से start है यह output जब आपका 0 से start होगा तो आपको क्या करना है when output is start with 0 check marginal cost and total cost marginal cost कैसे निकलेगा total cost में जो भी change आएगा वो हमारा निकल के आएगा marginal cost तो यह आपका total cost suppose करो दे रखा है total cost में जो भी change आएगा वो हमारा marginal cost कैलाएगा पहला dash 10 की उपर कुछ नहीं 18-10, 8, 28-18, आपका 10 उसके बाद third point, last point है when output is start with 1 अब suppose करो output हमारा 1 से start होगा आपको question में यह था जब आपका output 1 से start होगा तो आपको क्या check करना है marginal cost और total variable cost यानि total variable cost में जो भी difference आएगा वो आपका क्या नकल के आएगा marginal cost फिर ध्यान रखना आपको total cost और marginal cost नहीं देखना फिर आपको देखना है total variable cost और marginal cost कि total variable cost में जो भी difference आएगा वो हमारा marginal cost नकल के आएगा तो यह आपको basic से तीन बातें याद रखने है mainly आपको series के बारे में धेहान रखना है कि output में जो question दिया है आपको उसमें output 1 से start हो रहा है या output आपका 0 से start हो रहा है अगर output 0 से start हो रहा है तो total cost में जो difference है वो marginal cost से नकल के आएगा अगर series 1 से start है तो आपको देखना total variable cost और marginal cost कि जो total variable cost में डिफरेंस है वो हमारा marginal cost नकल के आएगा फिर total cost हम लोग अलग तरीके से नकालेंगे या तो नकालेंगे average cost into quantity या फिर हम लोग नकालेंगे total fixed cost plus total variable cost बराबर total cost तो यह आपको तीन बात हैं और यह आपको सारे के सारे formulae यह आपको note कर लेने इसके बाद अब हम लोग करते हैं कुछ easy से question उसके बाद hard question करेंगे काफी सारे question करेंगे दोस्तों बने रहो इस वीडियो के साथ देखते हम लोग पहला question पहले question में हमें दखो quantity दे रखिए यानि output दे रखा हम है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 हमारे पास total cost मौझूद है 60, 80, 100, 111 116, 130 और 150 आपको calculate करना है TFC, TVC, AC, AFC, AVC और marginal cost यानि आपको सिर्फ total cost given है आपको बाद की सारी चीज़ें calculate करनी है दखो हम लोगों ने एक सबसे पहले जूल पढ़ा था अगर आप लोगों को ध्यान हो तो कि 0 unit output पे जो भी आपकी total cost होती है वो आपकी total fixed cost कहलाती है और total fixed cost हर एक unit पे आपकी same होती है तो अगर हम लोग 0 unit के सामने देखें तो total cost हमारी 60 तो यह जो 60 होगा यह हमारा fixed cost हर एक लाएगा और 60 हर जगा आपका same रहेगा तो अगर हम लोग आप देखें दो वो हमारे पास total cost मोजूद है total fixed cost मोजूद है हम लोगों ने formula पढ़ा है total cost बराबर total fixed cost plus total variable cost तो यह हमारा TVC है TVC हमारा निकल के आएगा total cost मैंसे अगर हम लोग total fixed cost माइनस कर दें तो हमारा total variable cost नकल के आए तो हो TC मैंसे TFC माइनस कर दो तो total variable cost 60 मैंसे 60 माइनस करोगे आप 0 80 माइनस 60 20 100 माइनस 60 आपका 40 111 माइनस 60 यह आपका आएगा 51 116 माइनस 60 यह आएगा 56 फिर 130 मैंसे 60 माइनस करोगे 70 और 150 मैंसे 60 माइनस करोगे तो यह आएगा आपका 90 इसके बाद अगर हम लोग देखें तो हमें calculate करना है average cost average fixed cost average variable cost और marginal cost तो अब हम लोग देखो एक-एक से calculate करते हैं सबसे पहले average cost नकालते हैं average cost average हमें नकालना है वो भी average cost तो हम नकालेंगे total cost total cost को अगर Q से divide कर दो तो हमार पास average cost आजाएगा total cost को हम Q से divide कर दें तो हमार पास average cost आजाएगा total cost हमार पास मौझूद है 60 को 0 से divide करेंगे तो या तो infinity या फिर आप 10 लगा दिए 80 को 1 से डिवाइड करेंगे 100 को 2 से डिवाइड करेंगे आपका 50 आएगा 111 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 3 जा 9 और 3 7 जा 21 आपका 116 को आप 4 से डिवाइड करोगे तो 4 2 जा 8 और 4 9 जा 36 130 को 5 से डिवाइड करो आप total cost को तो 5 2 जा 10 5 6 जा 30 और फिर लास्ट में 150 को आप 6 से डिवाइड करते हो तो 6 2 2 12 और 6 5 जा आपका 30 होता है इसके बाद देखो average cost निकल लिया अब है हमारे पास average fixed cost average क्या आगे है fixed cost तो हम total fixed cost देखें total fixed cost को अगर हम Q से डिवाइड कर दें total fixed cost को quantity से डिवाइड करते हैं हमारे पास average fixed cost को अब देखो total fixed cost हर जागा 60 60 है 60 को 0 से डिवाइड करेंगे आपका तैसा आगा 60 को 1 से डिवाइड करोगे आप 60 आएगा 60 को 2 से डिवाइड करोगे आपका 30 आएगा 60 को 3 से डिवाइड करोगे 3 2 जा 6 60 को 4 से डिवाइड करोगे 4 1 जब 4, 4 5 जब 20 130 को, sorry 60 को 5 से डिवाइड करोगे तो 12 5 जब 60 और 60 को 6 से डिवाइड करोगे तो यह आप का जाएगा 10 उसके बाद है हमारे पास average variable cost तो देखो, total variable cost को अगर हम लोग 20 से डिवाइड करते हैं तो वो हमारे पास average variable cost आता है 0 को 0 से डिवाइड करोगे पहला आपका 10 है 20 को 1 से डिवाइड करोगे आपका 20 आता है 40 को आप 2 से डिवाइड करोगे ये भी आपका 20 आता है फिर 51 को 3 से डिवाइड करोगे तो 3 बंज़ 3, 3 7 जब 21 और फिर 56 को 4 से डिवाइड करोगे 90 को अगर आप 6 से डिवाइड करते हूं तो 6 बंजा आपका 6 होता है और उसके बाद 6, 5 जा आपका 30 होता है दोखो यह हमारे पास average variable cost निकल किया गया अब last है आपके marginal cost की बारे दोखो इसमें हम लोगों ने 2 point note किये थे कि अगर series 0 से start है तो आपको total cost और marginal cost को देखना है अगर series आपकी 1 से start है तो आपको total variable cost और फिर marginal cost को देखना है तो यहाँ पर हमारी series start है 0 से तो हमें देखना है total cost और marginal cost देखो total cost में जो भी difference रहेगा वो अपना marginal cost निकल किया आगा पहला आपका 60 पूपर कुछ भी नहीं है तो यह आपका 11 आएगा 116 में से 111 माइनस करोगे यह आपका 5 calculate होता है फिर 130 माइनस 116 यह आपका आता है 14 उसके बाद 150 माइनस 130 तो यह हमारा निकल किया आयाता है 20 तो दोस्तो यह था हमारा पहला question अब शुरू करते हैं हम लोग second question की second question में अगर हम लोग देखें तो हमारे पास quantity है 1,2,3,4 marginal cost हमारे पास यहाँ पर given है 40,30,35 और 39 हमें calculate करना है average variable cost अगर हम लोग average variable cost की बात करें तो हम अगर total variable cost को quantity से divide करते हैं तो हमारा average variable cost निकल के आता है अब देखो सबसे पहले हमारे बात है कि TV से हम लोग निकाले हैं कैसे अगर आप लोग ध्यान से देखो तो series हमारी 1 से start हो रही है और जब आपकी series 1 से start होती है तो आपको marginal cost और total variable cost को देखना है यानि marginal cost का अगर आप total करते हो तो total variable cost निकल के आता है 40 का 40, 40 plus 30 यह हमारा आएगा 70 70 plus 35, यह आएगा 105 और 105 plus 39 अगर आप करोगे तो यह 144 निकल के आता है इसके बाद हम लोग को निकालना है average variable cost average variable cost हमारा निकलता है अगर आप total variable cost को quantity से, output से आप अगर divide करते हो तो हमारा average variable cost निकल के आता है दो, TVC हमारे पास दे रखा है first unit पर 40, 40 को 1 से divide करते हो यह आएगा आपको 40 second unit पर आपका 70, 70 को 2 से अगर आप divide करते हो तो 35, 105 को आप 3 से divide करते हो तो 3 3 जा 9, 3 5 जा 15 और 144 को अगर आप 4 से divide करते हो तो 4 3 जा 12 और 4 6 जा 24 यह आपका था दोस्तों second question बात करते है third question दोस्तों third question हमारे पास बिल्कुल easy question है दोखो आपको output दे रखा है 1, 2, 3, 4 हमारे पास TVC मौजूद है 20, dash, फिर 54 आपको 2 TVC दे रखिए average variable cost भी आपको मौजूद है dash, फिर 16, और फिर last 20 marginal cost आपको पूरा का पूरा calculate करना है देखो सबसे पहले हम लोग average variable cost से निकालते है total variable cost तो अगर हम लोग average variable cost को quantity से multiply कर दे तो हमारे पास total variable cost निकल के आया था है देखो second unit पे 16 है 16 into 2 आपका 32 20 into 4 यह आपका 80 उसके बाद हम लोग average variable cost निकालते है तो अगर आप लोग total variable cost को quantity से divide कर देते हो तो यह हमारा निकल के आता है average variable cost अब देखो first unit पे 20 को अगर आप 1 से divide करते हो 20 54 को 3 से divide करते हो तो 3 बंजा 3 38 जा और उसके बाद हमारा बसता है marginal cost अब आप अगर देखो series आपकी 1 से start हो रही है जब series आपकी 1 से start होती है तो हम लोग चेक करते है total variable cost को और marginal cost को तो देखो total variable cost हमारा पस given है पहला आपका 20 का 20 सेम आएगा दूसरा 32 minus 20 आपका 12 आएगा 54 minus 32 आपका 22 आएगा और 80 मैंसे अगर आप 54 को minus करते हो तो यह आपको 26 आएगा देखो देखतो अब देखते हम लोग एक थोड़ा सा hard question fourth question और वो हमारा रहेगा आज की class का last question तो दोस्तो fourth question की अगर हम लोग बात करें तो हमें calculate करना है total variable cost, total fixed cost, average cost, average fixed cost, average variable cost and marginal cost आपको लगब लब सारी चीज़ें calculate करना है जिसमें आपको given है fixed cost at fourth unit of output is 20 आपको fourth unit of output पे यानि आपको fixed cost दे रखी है आपको fourth unit पे 20 तो यह हमारा पास TFC है TFC हमारी fourth unit पे आपको 20 दे रखी है आपको यह बात ही पता है कि यह total fixed cost होती है वो हर एक unit पे fixed होती है आपकी तो हर जगा क्या आजाएगा आपका 20, 20 और यह भी आपका 20 आप देखो total cost मैंसे अगर आप total fixed cost minus करते हो तो यह हमारा पास total variable cost निकल के आया था 50 मैंसे 20 minus करोगे आप पास 30 आजाएगा 90 मैंसे 20 minus करोगे 70 आजाएगा 120 मैंसे 20 minus करोगे 100 आजाएगा और 150 मैंसे 20 minus करोगे तो यह आपका 120 आजाएगा 130 आजाएगा आपका अब इसके बाद हम लोग देखते हमें निकालना है average cost तो average cost कैसे आता हमारे पास total cost को आप 20 से divide कर दो तो हमारे पास average cost आजाएगा 50 को आप 1 से divide करोगे यह आपका 50 आता है 90 को 2 से divide करोगे 45 आता है 120 के 3 से divide करोगे 40 आता है और यह 4 से divide करोगे तो 4 3 जा 12 और 3 0 4 4 7 जा 28 और यह आपका 37.5 आगा उसके बाद हमें निकालना है average variable cost तो देखो total variable cost को अगर आप output से divide करते हो 50 से तो यह हमारे पास average variable cost निकल के आता है total variable cost हमारे पास 30 है तो 30 को 1 से divide करोगे 30 फिर 70 70 को अगर आप 1 से 2 से divide कर दे दो तो यह आपका आता है 35 उसके बाद अगर आप 100 को 3 से divide कर दे दो तो यह आपका 33.3 उसके बाद 130 को अगर आप 4 से divide कर दो तो 43 आपका 12 428.5 उसके बाद आपको निकालना है average fixed cost average fixed cost हमारी निकल के आता है total fixed cost को अगर आप outputs divided करते हो तो average fixed cost निकल के आता है दो टोटल फिक्स कोष्ट 20 को 1 से करेंगे हम लोग 20 आएगा 20 को 2 से डिवाइट करोगे हमारे पास 10 आएगा 20 को 3 से डिवाइट करोगे तो 6.67 आएगा अपना 20 को 4 से डिवाइट करोगे आपके पास 5 निकल गया आएगा अब आपका लास्ट बच्छा है तो देखना है total variable cost और marginal cost तो देखो हमार total variable cost हमारे पास यह मौजूद है अब total variable cost को आप difference देखो तो पहला 30 का 30 दूसरा 70 में से अगर आप 30 माइनस करते हों तो यह आएगा 40 100 में से आप 70 माइनस करते हों आपका 30 और 130 में से 100 माइनस करोगे तो यह भी आपका आता है 30 तो दोस्तो यह थे हमारे कुछ बेसिक से आसान से नियूमेरिकल concept of cost के अगर आपको वीडियो ठीक लगी हो तो दोस्तो लाइक जिरू कर दिना एक प्यारत सा कमेंट कर लेना अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी खर लीजे फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में वीडियो थे किनिकली बहुत बहुत थेंक्यू प्रेंट्स